हेलो स्टूडेंट, तो हम लोग एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं आज, आज का हमारा लेक्चर। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है ये, tangent are drawn to the circle x square plus y square is equal to eight at the point where the line intersect the circle. ये यूँ कह रहा है, एक लाइन दी हुई है, एक सर्कल दिया हुआ है, लाइन सर्कल को जहाँ इंटरसेक्ट कर रही है उन दोनों पॉइंट पे हमने टेंजेंट बनाई है। तो टेंजेंट का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा वो हम लोगों को फाइंड करना है। तो देखो हम लोग डायग्राम बना लेते हैं, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये वैसे तो। ओके, तो ये हो गया हमारा सर्कल। अब सर्कल के बाद उसने दी हुई है एक लाइन, क्या दी हुई है, लाइन, और वो लाइन जो है इस सर्कल को क्या कर रही है, वो इंटरसेक्ट कर रही है। ओके, अब जहाँ इंटरसेक्ट कर रही है उस पॉइंट पे टेंजेंट बनानी है, उस पॉइंट पे क्या बनानी है हमें, टेंजेंट बनानी है, और वही टेंजेंट का हम लोगों को क्या निकालना है, इंटरसेक्शन पॉइंट। तो सपोज करो एक टेंजेंट तो ये कुछ इस तरीके से होगी, और दूसरी टेंजेंट भी हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं जो इंटरसेक्ट कर रही है, है ना। तो ये तो रॉन्ग हो गया। यहाँ से अब हम लोगों को एक और टेंजेंट बना लेनी चाहिए जहाँ से लाइन सर्कल को क्या कर रही है, इंटरसेक्ट, इस तरीके से। ये एक टेंजेंट है, ऐसा डायग्राम है। ओके, तो देखो ये लाइन की इक्वेशन गिवन है, कितनी है ये, x plus two y is equal to four, and circle की जो इक्वेशन है वो एस कितना गिवन है, x square plus y square is equal to eight given है। क्लियर। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है कि ये जो ए पॉइंट है और बी पॉइंट है, यहाँ पे जो हमने टेंजेंट बनाई इनका इंटरसेक्शन पॉइंट फाइंड करो। तो इंटरसेक्शन पॉइंट मान लेते हैं हम सी है, उसकी वैल्यू मान लेते हैं हम एच कॉमा के। अब देखो अगर सी के रेस्पेक्ट में, सी के रेस्पेक्ट में अगर हम सर्कल के लिए कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट निकालेंगे तो ये जो ए बी है ये क्या होगी, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट होगी with respect to what, h comma k. तो अगर हम ए बी की इक्वेशन निकालना चाहते हैं तो ए बी की इक्वेशन उस तरीके से हमारे पास क्या आएगी वो देख लेते हैं हम लोग। तो ए बी की इक्वेशन आएगी टी बराबर जीरो से, h x plus k y is equal to eight. और गिवन इक्वेशन क्या है ए बी की, ए बी की गिवन इक्वेशन है x plus two y is equal to four. अब हम यहाँ से क्या करेंगे, दोनों को क्या कर लेंगे, कंपेयर कर लेंगे, तो इससे हम लोगों को पॉइंट मिल जाएगा सी। तो अगर हम इसको कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा ये h upon one is equal to k upon two is equal to eight upon four. तो यहाँ पे ये टू होने की वजह से एच की वैल्यू तो हो गई टू, और जो के है, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के is equal to आ जाएगा हमारा फोर। ओके, तो एच बराबर टू फोर, तो हमारा आंसर है सी पॉइंट का टू कॉमा फोर। क्लियर। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था। इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को क्या कर सकते थे, सॉल्व कर सकते थे। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखो क्या कह रहा है, chord of contact of the tangent drawn from a point on the circle S1 x square plus y square is equal to a square to the circle S2 x square plus y square is equal to b square touches the circle S3 x square plus y square is equal to c square. Find the relation between A B C. तो ये JEE मेंस का शायद क्वेश्चन है, आया हुआ एक बार, और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसके अंदर है ना तीन सर्कल है, तीनों सर्कल जो है वो कोसेंट्रिक है, वो तो इक्वेशन देख के हम लोगों को पता लग जाना चाहिए कैसे हैं कोसेंट्रिक। मतलब एक तो है सबसे बड़ा सर्कल, फिर उसके अंदर क्या है, एक छोटा सर्कल है, क्लियर। उसके बाद क्या है, अंदर की तरफ एक छोटा सा सर्कल है, तो उस सर्कल को हम छोटा बना देते हैं, पर दोनों का जो सेंटर है वो क्या है, सेम। ओके, तो इस तरह की कुछ बात कर रहा है ये। यहाँ पे तीन है actually, S one, S two and S three. तो तीसरा भी हम लोगों को ड्रॉ कर लेना चाहिए, छोटा सा सर्कल जिसका जो है सेंटर, तीनों का सेंटर क्या रहेगा, सेम। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, एक पॉइंट है एस वन के अंदर, तो ये हमारा एस वन है बाहरी बाहर वाला। फिर उसके बाद हम लोग नाम देना शुरू कर देते हैं, एस वन है, एक क्या है फिर बीच वाला एस टू, फिर हम लोग क्या नाम दे सकते हैं एस थ्री। अब ये बोल रहा है कि यहाँ पर एक पॉइंट है बाहर वाले सर्कल पे, तो एस वन जो सर्कल है वो कितना गिवन है, डिफरेंट कलर यूज़ कर लेते हैं ताकि थोड़ा विजिबल रहे। ओके, तो देखो यहाँ पे एस वन की जो इक्वेशन है वो क्या है, x square plus y square is equal to a square. इसी तरीके से एस टू की जो इक्वेशन है वो क्या है, x square plus y square. S two की इक्वेशन है x square plus y square is equal to b square. इसी तरीके से एस थ्री की जो इक्वेशन है सबसे अंदर वाला सर्कल वो क्या है, x square plus y square is equal to c square. तो ये सर्कल है। अब बाहर वाले सर्कल पे एक पॉइंट लेना है हम लोगों को, क्या लेना है, बाहर वाले सर्कल पे एक हम लोगों को पॉइंट लेना है और फिर उस पॉइंट से हम लोगों को बना देनी है टेंजेंट। तो यही तो बोल रहा है ये, देखो इस क्वेश्चन के अंदर from a point on the circle S one to the circle S two, तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट की ये बात कर रहा है, कौन से वाले सर्कल के लिए, एस टू के लिए। तो जो कॉर्ड ऑफ कॉन्टेक्ट होगी वो, वो टच करेगी इस वाले सर्कल को। तो देखो ये किस तरीके से बात हो रही है, एक लाइन है जो अंदर वाले सर्कल को टच कर रही है, इस तरीके से ये एक लाइन है, है ना। अब ये वाली जो लाइन है ये एक्चुअली कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट है। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट किसके लिए है? इस वाले पॉइंट के लिए। मतलब ये ए पॉइंट और अगर हम लोग नाम दे दें इसको बी पॉइंट, तो ए बी पर यहाँ से टेंजेंट बन रही है, वो टेंजेंट भी हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। एक तो ए पर टेंजेंट है, ए पर टेंजेंट थोड़ा बनाने में मुश्किल रहेगा, पॉइंट थोड़ा ऊपर की तरफ ले लेंगे, चलो अभी हम लोग कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें थोड़ा सा हम लोग क्या चेंज कर लेते हैं, ये वाली जो डॉटेड लाइन है इसको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। ओके, तो ये डॉट के लिए थोड़ा सा रबड़ दूसरा यूज़ करना पड़ेगा हम लोगों को। ओके, तो दो हम लोगों को टेंजेंट बनानी है, ऐसा वो बोल रहा है बाहर वाले सर्कल के किसी पॉइंट से। तो एक टेंजेंट तो हम बना चुके हैं, एक और टेंजेंट ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये इस तरह की कुछ टेंजेंट हम लोगों ने ड्रॉ करी। अब हम लोग यहाँ पे जो ये पॉइंट आ रहा है उसका नाम ले लेते हैं कि कौन-कौन सा पॉइंट है। एक तो पॉइंट है ए, ये वाला पॉइंट है ए, और इसी तरीके से यहाँ पे जो पॉइंट है वो क्या है, बी। अभी ऐसा बोल रहा है कि ए बी को मिलाते हैं हम लोग, तो वो अंदर वाले सर्कल को क्या कर रहा है, टच कर रहा है। मतलब ऐसा कुछ है कि ये तो है कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, ये क्या है, बाहर वाले सर्कल के लिए एस वन सर्कल के किसी पॉइंट एच कॉमा के से अगर हम लोग टेंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं ए और बी पे, तो ए और बी को मिलाने वाली लाइन को हम लोग बोलेंगे कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट। अब ये कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट अंदर वाले सर्कल को क्या कर रहा है, टच कर रहा है, तो अंदर वाले सर्कल को टच करना चाहिए ये। तो इस सर्कल की थोड़ी सी साइज हम लोग इंक्रीज कर देते हैं, बस इस तरह की कुछ बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ये वाली जो लाइन है जो यहाँ पे सीधी स्ट्रेट लाइन दी हुई है, बाहर वाले सर्कल से क्या बनाई, देखो वापस से पढ़ते हैं। Chord of contact of the tangent drawn from a point on the circle S one to the circle S two, मतलब एस वन से एस टू पर कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट बनाई है और तीसरे वाले सर्कल को टच कर रही है। ओके, तो सिंपल सी बात है, अगर मान लो मैं ए बी की इक्वेशन लिखना चाहता हूँ और एक पॉइंट मैंने मान लिया एच कॉमा के जो बाहर वाले सर्कल पे है, तो अगर वो पॉइंट बाहर वाले सर्कल पे होगा तो उसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं पी, तो P lies on S one, तो पी एच एस वन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, मतलब हम लिख सकते हैं H square plus K square is equal to A square. इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग ए बी की इक्वेशन निकालना चाहते हैं। ए बी की इक्वेशन कैसे, कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट, क्योंकि एक ये जो पॉइंट है पी एच कॉमा के, वहाँ से A B S two circle के लिए कॉर्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है, तो ए बी की जो इक्वेशन है कॉर्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की फॉर्म में क्या होगी, h x plus k y is equal to b square. Okay, equation number two. अब यही same line according to question जो बिल्कुल अंदर वाला सर्कल है उसको टच कर रही है, हम लोग बोल सकते हैं A B touches S three, मतलब एस थ्री को टच कर रहा है। तो कोई भी लाइन सर्कल को टच करती है तो हम क्या लिख सकते हैं, सेंटर से लाइन की perpendicular distance is equal to radius लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास लाइन की इक्वेशन है h comma k, h x plus k y is equal to b square. अब यहाँ ओरिजिन से इस पर परपेंडिकुलर अगर हम लोग हम लोग डालेंगे तो हम लोग क्या फॉर्मूला लगा रहे हैं, पी बराबर आर। पी मतलब जीरो कॉमा जीरो की h x plus k y is equal to b square से डिस्टेंस, तो हम लिखेंगे तो क्या आएगा, जीरो कॉमा जीरो से distance zero plus zero minus b square upon under root के अंदर क्या हो जाएगा, h square plus k square is equal to radius. और रेडियस क्या है, सबसे छोटे वाले सर्कल की रेडियस सी है, तो यहाँ पे हम लोगों को क्या यूज़ कर लेना चाहिए, मॉड। अब हम दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो किस तरीके से आएगा, b square is equal to, या स्क्वायर नहीं भी करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, under root h square plus k square into c. अब देखो h square plus k square की तो वैल्यू हम लोगों को इक्वेशन फर्स्ट से पता है कि वो कितनी है, ए स्क्वायर है, तो अंडर रूट ए स्क्वायर बाहर आके कितना हो जाएगा ए, तो b square is equal to क्या हो जाएगा ए सी। इसका मतलब हम लोग बोल सकते हैं A B C are in G P. Clear. तो ये इतना सा हम लोगों का क्वेश्चन था और इसका आंसर है ए बी सी में क्या रिलेशन होगा, तो ए बी सी में ये रिलेशन होगा कि ए बी और सी जो हैं वो किसमें होंगे, जी पी में। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एंगल बिटवीन टू सर्कल। तो एंगल बिटवीन टू सर्कल का क्या मतलब होता है, दो सर्कल है वो किसी पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, तो जिस पॉइंट पर अगर वो इंटरसेक्ट हो रहे हैं उस पॉइंट पर हम कोई टेंजेंट बना देते हैं। कोई सर्कल है वो दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर अगर हम टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम लोग टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो ये इसका इंटरसेक्टिंग पॉइंट है, यहाँ पे एक टेंजेंट बनाते हैं हम लोग, कुछ इस तरीके से बनेगी ये टेंजेंट। इसी तरीके से उसी पॉइंट पर हम लोग एक और टेंजेंट बना सकते हैं दूसरे वाले सर्कल के लिए। तो ये तो है एस वन सर्कल और राइट हैंड साइड वाला क्या है, एस टू सर्कल। अब एस वन सर्कल पे भी हम लोगों ने टेंजेंट बना दी और एस टू सर्कल के भी ऊपर हम लोगों ने क्या बना दी, टेंजेंट बना दी। अब इन दोनों टेंजेंट के बीच में जो एंगल होता है उसी को बोलते हैं एंगल बिटवीन टू सर्कल। तो अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ, दो सर्कल के बीच में एंगल का मतलब क्या होता है, वैसे तो दो कर्व के बीच में एंगल होता नहीं है, हम लोग क्या बोलते हैं, दो लाइन के बीच में हमेशा एंगल होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, दो सर्कल जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे उस इस पॉइंट पर हम लोग टेंजेंट बनाएंगे। सर्कल वन के लिए भी टेंजेंट बनाएंगे और सर्कल टू के लिए भी टेंजेंट बनाएंगे।
वो टेंजेंट के बीच में जो एंगल होगा उसी एंगल को हम लोग बोलते हैं एंगल बिटवीन टू सर्कल। अब इसका फॉर्मूला रहता है कॉस थीटा की फॉर्म में, जो कोसाइन फॉर्मूले से हम लोग डिराइव भी कर सकते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है cos theta is equal to R one square, cos theta is equal to R one square plus R two square minus, अगर मान लो इसका सेंटर है सी टू और इस वाले का सेंटर है सी वन, तो हम लोग बोल सकते हैं minus C one C two का होल स्क्वायर, सी वन से सी टू की डिस्टेंस का होल स्क्वायर अपॉन हम लोग लिख देते हैं नीचे two R one R two, two R one R two. अब देखो यहाँ पे एक स्पेशल केस है, वो स्पेशल केस क्या है? स्पेशल केस कुछ इस तरीके से है कि थीटा अगर 90 डिग्री है, थीटा अगर क्या है 90 डिग्री, तो हम ऐसा बोलते हैं S one S two circle are orthogonal. क्या बोलते हैं? सर्कल आर ऑर्थोगोनल। मतलब अगर कॉस थीटा की वैल्यू जीरो है, मतलब theta is equal to 90 degree है, तो उस केस में हम लोग बोलते हैं कि जो सर्कल है वो किस तरीके से होगा, ऑर्थोगोनल होगा। अब ऑर्थोगोनल की कंडीशन हम लोगों को पता होनी चाहिए, तो कुछ भी नहीं है, बस इस फॉर्मूले के अंदर आर वन प्लस आर, यहाँ पे cos theta is equal to theta की जगह हम क्या लिख देंगे 90 डिग्री, तो ये जीरो हो जाएगा, तो नीचे वाला पोर्शन तो कॉस थीटा में जीरो में चला जाएगा, ऊपर वाले पोर्शन को हम सॉल्व करेंगे तो ऐसा कुछ हमारे पास आंसर आएगा। कंडीशन ऑफ ऑर्थोगोनलिटी बोलते हैं उसको, कि दो सर्कल अगर ऑर्थोगोनल है तो उसकी कंडीशन क्या होती है, उसकी कंडीशन या फिर उसकी शर्त क्या होती है, तो हम लोग उसको बोल सकते हैं two G one G two plus two F one F two is equal to C one plus C two. इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। अगर दो सर्कल ऑर्थोगोनल है तो कंडीशन रहेगी two G one G two plus two F one F two is equal to C one plus C two. कभी कभी क्या होता है, लोकस से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, तो उसके अंदर ये जो कंडीशन है वो काम आती है हम लोगों की। ओके, अच्छा एक और बात, कभी कभी वो बोल देता है कि एक लाइन है और एक सर्कल है, उसके बीच में एंगल बताओ। तो होता तो एंगल दो लाइन के बीच में, सर्कल और लाइन के बीच में एंगल का क्या मतलब होगा? तो हम क्या करेंगे, लाइन बनाएँगे और लाइन सर्कल को जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही होगी, देखो मैं क्या कह रहा हूँ, कभी-कभी ऐसा भी कुछ हो सकता है कि वो बोले कि बताओ angle between, angle between line and circle. तो उस केस में क्या होगा, सपोज करो ये एक सर्कल है, है ना, सपोज करना है इसको कि ये सर्कल है और एक लाइन है, तो ये जहाँ इंटरसेक्ट कर रही है ना वहाँ पर एक टेंजेंट बना दो, तो टेंजेंट और लाइन के बीच में जो एंगल होगा ना उसी को बोलते हैं angle between line and circle. Okay, तो ये कुछ नया नहीं है, बस इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे जैसे कि हम लोगों ने स्ट्रेट लाइन के अंदर देखा था, क्या equation of circle passing through the intersection of two circle. तो सपोज करो दो सर्कल है, सर्कल वन, इसी तरीके से सर्कल टू भी हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, सर्कल टू। अब देखो इसका इन दोनों का इंटरसेक्टिंग पॉइंट दिखाई दे रहा है हम लोगों को, ए और बी। अगर इन दोनों के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला कोई दूसरा हम लोगों को सर्कल निकालना है, मैं क्या बोल रहा हूँ, सर्कल ए सर्कल बी या फिर circle S one circle S two हम लोग बोल सकते हैं। ये S one is equal to zero equation है और ये क्या है, S two is equal to zero. तो इसके जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है वहाँ से जाने वाले अगर हमें किसी नए सर्कल की इक्वेशन लिखनी है तो ये जो येलो कलर का सर्कल है इसकी इक्वेशन क्या होती है, S one plus lambda S two is equal to zero, S one plus lambda S two is equal to zero. अच्छा, उसके अलावा क्या होता है, intersection of circle and line. मान लो कोई सर्कल है और लाइन है, उसके इंटरसेक्टिंग से जाने वाला भी हम लोगों को कैलकुलेट करना है। तो सपोज करो ये इस तरीके से कोई सर्कल है, अब और यहाँ इसको इंटरसेक्ट करके एक लाइन जा रही है इस तरीके से। अब यहाँ पे जो ये इसका इंटरसेक्शन पॉइंट है, इंटरसेक्शन पॉइंट से जाने वाला हमें एक नया सर्कल निकालना है, पॉइंट ए पॉइंट बी। तो इस तरीके से हम लोगों को कोई सर्कल कैलकुलेट करना है, मतलब उसकी जो है इक्वेशन लिखनी है। ये जो ग्रे कलर में चल रहा है तो इसकी इक्वेशन कैसे होती है, अगर सर्कल की इक्वेशन एस बराबर जीरो है और लाइन की इक्वेशन एल बराबर जीरो है तो हम लोग ये जो है ग्रे कलर का जो है उसकी इक्वेशन हमेशा लिख सकते हैं और उसकी इक्वेशन होगी एस प्लस लैम्डा एल बराबर जीरो। याद है तुम्हें दो सर्कल के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाली नई, सॉरी, दो लाइन के इंटरसेक्शन या छेद बिंदु से जाने वाली नई लाइन की इक्वेशन निकालने के लिए क्या करते थे, फॉर्मूला लगा देते L one plus lambda L two बराबर जीरो। तो ये जो कंसेप्ट है ना ये हमेशा अप्लाई होता है दो कर्व के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला नया कर्व। तो curve one plus lambda curve two बराबर जीरो हमेशा दोनों कर्व के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाले नए कर्व को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर दो सर्कल के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला नया सर्कल निकालना है तो उस केस में हम S one plus lambda S two बराबर जीरो यूज़ करते हैं। और अगर सर्कल और लाइन के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला नया सर्कल हम लोगों को कैलकुलेट करना है तो हम क्या यूज़ करते हैं, एस प्लस लैम्डा एल बराबर जीरो। इस तरह के हम लोग कैलकुलेशंस जो हैं करते हैं। ओके, अब देखो, अब हम इनसे जुड़े हुए थोड़े बहुत एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। तो यहाँ के क्या लिखा हुआ है, find the circle drawn on the chord x cos alpha plus y sin alpha is equal to p of the circle x square plus y square is equal to a square. तो देखो ये कितना इजी सा क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इसके अंदर बोला हुआ है कि एक लाइन और सर्कल के इंटरसेक्टिंग से जाने वाले नए सर्कल की हम लोगों को इक्वेशन निकालनी है। ओके, तो देखो ये तो हो गया हम लोगों का सर्कल। अब इसी तरीके से एक लाइन भी दी हुई है, लाइन को भी हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। तो लाइन कुछ इस तरीके से दी हुई है। ओके, तो लाइन के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला, लाइन और सर्कल के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से जाने वाला एक नया सर्कल हम लोगों को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे हम लोग पॉइंट का नाम दे देते हैं ए, इसी नाम से हम नाम दे देते हैं पॉइंट बी। अब जो नया सर्कल निकालना है उस सर्कल के लिए ये वाली जो कोड है ए बी वो क्या होनी चाहिए, डायमीटर। तो देखो सबसे पहले हमें जो सर्कल निकालना है उसको हम ड्रॉ करके दिखा देते हैं कि भाई सर्कल दिखेगा कैसे। तो इस तरह का कोई सर्कल है जो हम लोगों को निकालना है और ए बी उसकी क्या है, डायमीटर। तो इसका मतलब ए बी पर उसका क्या होगा, सेंटर होगा। तो अगर मान लो मैं इसकी इक्वेशन लिखना चाहता हूँ तो मैं कैसे लिखूँगा, एस प्लस लैम्डा एल बराबर ज़ीरो, एस प्लस लैम्डा एल बराबर ज़ीरो। इसी तरीके से हम लोग लिखेंगे इक्वेशन। तो सर्कल की इक्वेशन क्या है, X square plus Y square minus A square plus lambda L plus lambda L. तो एल की इक्वेशन क्या है, X cos alpha plus Y sine alpha is equal to P. अब देखो इस सर्कल को हम थोड़ा यहाँ पे ये ना बराबर पी की जगह हम लोगों को क्या कर लेना चाहिए, माइनस पी लिख लेना चाहिए, माइनस पी बराबर जीरो। हम लोगों को थोड़ा सा चेंज कर लेना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि बराबर जीरो जो है वो पूरी की पूरी इक्वेशन में है। अगर दोनों में बराबर जीरो लिखेंगे तो दोनों इक्वेशन में कितने बराबर दिख जाएंगे हम लोगों को, दो बराबर दिख सकते हैं। ठीक है, तो इक्वेशन हम लोगों की क्या हो जाएगी, X cos alpha plus Y sine alpha minus P बराबर जीरो। ओके, तो अब हम लैम्डा को अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो इक्वेशन को जिस तरीके से देखेंगे, X square plus Y square plus X lambda cos alpha plus lambda को अंदर अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो किस तरीके से दिखेगा, Y lambda sine alpha minus lambda P minus A square बराबर जीरो। ये हो गया हम लोगों की सर्कल की इक्वेशन। कौन से वाले सर्कल की इक्वेशन, डॉट डॉट करके जो रेड कलर में बना हुआ है वो। अब देखो अगर मैं तुमसे बोलूँ कि इसका सेंटर क्या होगा तो सभी लोग बता सकते हैं इसका centre minus G comma minus F से। तो इसका सेंटर हो जाएगा minus lambda by two cos alpha comma minus lambda by two sine alpha. अब ये जो है, ये जो सेंटर है, ये सेंटर उसी लाइन पर लाई करेगा। कौन सी वाली लाइन पर, जिस लाइन को हमें क्या बनाना है, कॉर्ड बनाना है। तो अगर हम उसमें सेटिस्फाई करेंगे तो हम लोगों को लैम्डा की वैल्यू मिल जाएगी। तो ये जो है सेंटर, ये कहाँ लाई करना चाहिए, lies on equation of A B, A B की इक्वेशन में लाई करना चाहिए। तो ए बी की इक्वेशन में हम इसको रख देते हैं। तो देखो एक्स की जगह हमारे पास इक्वेशन क्या थी, X cos alpha plus Y sine alpha is equal to P.
X cos alpha plus y sine alpha is equal to P. X की जगह हम लोगों को क्या रख देना चाहिए, minus lambda by two cos alpha. तो minus lambda by two cos alpha मतलब ये क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर अल्फा हो जाएगा। इसी तरीके से minus lambda by two sine square alpha is equal to क्या मिल जाएगा, पी। तो यहाँ से हम लोगों को इजीली लैम्डा की वैल्यू माइनस टू पी मिल जाएगी। लैम्डा is equal to क्या हो जाएगा, माइनस टू पी। अब ये माइनस टू पी हम लोगों को रख देना चाहिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट में। तो जैसे हम लोग वहाँ पे लैम्डा की वैल्यू रखेंगे, put in equation number first and lambda की वैल्यू रख दी, तो इक्वेशन जो बन के आएगी वही हम लोगों का क्या होगा, आंसर होगा। ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि देखो वापस से देख लेते हैं, ये एक सर्कल था, सर्कल के लिए ए बी कोड थी, कोड को व्यास मान के एक हमें सर्कल बनाना था, तो दोनों के छेद बिंदु से इंटरसेक्टिंग से जाने वाला हम लोगों ने इक्वेशन लिख दिया इस तरीके से, एस प्लस लैम्डा एल बराबर जीरो। फिर इसका जो सेंटर आया वो हमने कहाँ करा दिया, लाइन में सेटिस्फाई करवा दिया। तो इस तरीके से हम लोगों को ईजिली क्या मिल गया, आंसर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं अब हम लोग, है ना। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है इस कंसेप्ट से related. Find the circle passes through the zero zero and through the point of contact of the tangent drawn from zero zero to circle. तो देखो यहाँ पे एक सर्कल गिवन है एस वन, उसकी इक्वेशन है x square plus y square minus eleven x plus thirteen y plus seventeen is equal to zero. Okay, तो ये हम लोगों के यहाँ पे एक सर्कल की इक्वेशन दी हुई है। तो ये क्या बोल रहा है, जीरो कॉमा जीरो से इस पर हम लोग बना रहे हैं टेंजेंट। तो सबसे पहले अगर इसमें मैं जीरो जीरो रखूँगा तो प्लस सेवनटीन आएगा, मतलब जीरो कॉमा जीरो कहाँ है, ऑब्वियसली बाहर एक पॉइंट है। तो चलो एक छोटा सा सर्कल बना लेते हैं हम लोग इसके लिए कि भाई ये एक सर्कल है छोटा सा, और ओरिजिन यहाँ पे कहीं मान लेते हैं हम कि यहाँ पे ओरिजिन है, ओरिजिन जीरो कॉमा जीरो। यहाँ से दो टेंजेंट बना रहे हैं आप, कितनी टेंजेंट बना रहे हैं, दो टेंजेंट बन रही है यहाँ से इस सर्कल के ऊपर। तो टेंजेंट भी ड्रॉ कर लेनी चाहिए, टेंजेंट वन है ना, थोड़ा सा पॉइंट हिल गया है, इस लाइन को हिला देते हैं हम पूरा इस तरीके से, क्लियर। तो एक टेंजेंट तो अभी हम लोग बना दी, एक और टेंजेंट हम लोगों को ओरिजिन से बनानी है, ओरिजिन से एक और जो है वो क्या हो जाएगी, टेंजेंट। ओके, तो ये जो पॉइंट है ना ओरिजिन एक्चुअली यहाँ है, इस जगह है ओरिजिन, ओ पॉइंट यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पे इसने ओरिजिन से बना दिया। अब पॉइंट क्या क्या मिला हमें इंटरसेक्टिंग, ए और बी। अब वो ऐसा बोल रहा है, वापस से पढ़ लो question, find circle passes through the zero zero and through the point of contact of the tangent drawn from zero zero to circle S one. मतलब हमें एक ऐसा सर्कल निकालना है जो ए से भी जाता हो और बी से भी जाता हो और ओ से भी जाता हो। तो हमें एक बड़े सर्कल की इक्वेशन निकालनी है और वो बड़ा सर्कल जो है वो कौन सा वाला सर्कल है, ए और बी से भी जा रहा है वो, और कहाँ से भी जा रहा है, ओरिजिन से भी जा रहा है। इस तरह के हम लोगों को सर्कल की इक्वेशन निकालनी है। तो देखो सिंपल सी बात है, सबसे पहले हम लोगों को ए बी की इक्वेशन लिख, लिख निकाल लेनी चाहिए। अगर मैं ए बी की इक्वेशन निकाल पाया तो मैं ग्रीन कलर के सर्कल को लिख पाऊँगा circle plus lambda line, line का मतलब है ए बी। तो अगर मैं ए बी की इक्वेशन निकालना चाहता हूँ तो A B actually chord of contact है। कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट किसके लिए है, जीरो कॉमा जीरो के लिए, विद रेस्पेक्ट टू ओरिजिन। तो ओरिजिन से अगर मैं टी बराबर जीरो इक्वेशन निकालता हूँ तो मुझे ए बी की इक्वेशन मिल जाती है। ए बी की इक्वेशन टी बराबर जीरो लगा सकते हैं हम लोग ओरिजिन के रेस्पेक्ट में। तो ओरिजिन के रेस्पेक्ट में अगर हम टी बराबर जीरो इक्वेशन लगाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक्स एक्स वन, मतलब सबसे पहले हमें मिल जाएगा zero plus zero minus eleven by two x plus zero, इसी तरीके से plus thirteen by two y plus zero plus seventeen is equal to zero. तो ये इक्वेशन ऑफ ए बी है। कुछ इस तरीके से आइए इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं हम लोग। तो इक्वेशन क्या आएगी ए बी की, minus eleven x by two plus thirteen y by two plus seventeen is equal to zero. अब अगर इसको हम माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इक्वेशन हो जाएगी कुछ इस तरीके से, eleven x minus twenty six y plus thirty four is equal to zero. Okay, तो ये इक्वेशन आ गई हमारी ए बी की। ये किसकी इक्वेशन है, ए बी की इक्वेशन है। अब देखो ए बी से जाने वाली और ए बी और सर्कल के इंटरसेक्टिंग से जाने वाला जो ग्रीन कलर का सर्कल है, ये वाला सर्कल, इसकी हम इक्वेशन कैसे लिख सकते हैं, S plus lambda equation of A B बराबर जीरो। तो सर्कल की इक्वेशन तो है ही से हमारे पास, है ना। तो सर्कल की इक्वेशन क्या है, x square plus y square minus eleven x. तो वहाँ से हम लोग सर्कल की इक्वेशन कॉपी कर लेते हैं और लिख देते हैं उसको। तो ये हो जाएगा x square plus y square, x square plus y square, circle की इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम अगर हम लोग आंसर लिखेंगे हमारा minus eleven x plus thirteen y, Minus eleven x plus thirteen y plus कितना है सेवनटीन प्लस लैम्डा, लाइन की equation eleven x minus twenty six y plus thirty four is equal to zero. तो ये है वो सर्कल। अब ये वाला सर्कल कहाँ से भी जा रहा है, ओरिजिन से भी जा रहा है, पासेस थ्रू ओरिजिन, क्योंकि देखो ये जो लैम्डा है ना, ये लैम्डा निकालने के लिए कुछ ना कुछ तो बात होनी चाहिए। तो लैम्डा निकालने के लिए यहाँ पे ऐसा बताया हुआ है कि वो ओरिजिन से जा रहा है, तो इसका मतलब जीरो कॉमा जीरो इस, इस पूरी इक्वेशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो अगर हम इसके अंदर रखते हैं तो हमें क्या मिलेगा, zero plus seventeen plus lambda, और अंदर की तरफ मिल जाएगा thirty four is equal to zero. तो thirty four lambda is equal to minus seventeen, तो लैम्डा is equal to कितना हो जाएगा, माइनस वन बाई टू। अगर हम इसके अंदर इसको पुट करेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट के अंदर, तो हमें क्या आ जाएगा, आंसर मिल जाएगा। मतलब हमें वो सर्कल की इक्वेशन मिल जाएगी जो वापस से कि एक सर्कल था ये ग्रे कलर का, वहाँ से ओरिजिन से हम लोगों ने दो टेंजेंट बनाई, दो टेंजेंट का जो टच पॉइंट है A point B point, A और बी और ओरिजिन से जाने वाले सर्कल की इक्वेशन हम लोग इस तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं। बस हमें लैम्डा की value minus one by two यहाँ रखनी है, और वो भी बहुत ईजी है। माइनस वन बाई टू रखोगे तो ये टू जो है इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये सिंपल सी कैलकुलेशन है, इसके बाद और कुछ भी इसके अंदर नहीं है। चलो नेक्स्ट कैटेगरी का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग। Find circle passes through minus one comma two and touches the circle S one at zero comma zero. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर एक नया कंसेप्ट यूज होगा। वो देखो क्या है, ये हम लोगों को एस वन दिया हुआ है एक, ये एस वन हम लोगों को गिवन है, इसका नाम है एस वन, ये वाला जो सर्कल दिया हुआ है। ओके, अब है ना इस इसके ऊपर जीरो कॉमा जीरो है, वो तो बिल्कुल दिख रहा है कि वो जीरो कॉमा जीरो इसके अंदर सेटिस्फाई हो रहा है, जीरो कॉमा जीरो इसके ऊपर है। अब ये जीरो कॉमा जीरो पे एक सर्कल हम लोगों को बनाना है टच करता हुआ। क्या बनाना है, सर्कल बनाना है जिसको क्या करेगा, टच करेगा। तो एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, थोड़ी साइज छोटी होनी चाहिए इसकी ताकि डायग्राम अच्छा दिखेगा, ये इस तरीके से। ओके, तो देखो हमें क्या करना है यहाँ पे, find the circle passes through the minus one comma two, मतलब इस पर एक और पॉइंट हम लोगों को गिवन है कुछ कुछ पी पॉइंट, वो क्या है minus one comma two and touches the circle S one, बिल्कुल टच कर रहा है ये एस वन को इस पॉइंट के ऊपर एट जीरो कॉमा जीरो, और वो पॉइंट क्या है जीरो कॉमा जीरो। अब देखो ये वाला सर्कल तो हो गया तुम्हारा एस वन, और ये सर्कल की इक्वेशन हम लोगों को कैलकुलेट करनी है। ओके, तो देखो अगर मैं देखूं कि मेरे पास दो पॉइंट है और मैं सर्कल की इक्वेशन मान लेता हूँ, एक तरीका मैं तुम्हें बता रहा हूँ, इससे हम सॉल्व नहीं करेंगे, ये बहुत लेंदी मेथड है। हम ये जो ब्लू कलर का सर्कल है इसको मान लेते हैं standard circle, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। ओके, फिर उसमें एक बार पॉइंट जीरो जीरो हम लोग सेटिस्फाई करवा देते हैं तो सी की वैल्यू हमें मिल जाएगी। एक बार हम कौन सा पॉइंट सेटिस्फाई करवा देते हैं, minus one comma two satisfy करवा देते हैं। बट देखो यहाँ पे मुझे क्या क्या अभी कैलकुलेट करना है, जी और एफ। अगर मैं minus one comma two satisfy करूँगा तो जी और एफ में एक ही इक्वेशन मिलेगी मुझे। अब दूसरी इक्वेशन निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, दोनों सर्कल एक दूसरे को बाहर से टच कर रहे हैं, तो इसका मतलब मुझे एक आगे जो हम पढ़ने वाले हैं वो कंसेप्ट लगाना पड़ेगा कि दोनों की सेंटर की डिस्टेंस बराबर क्या होगा, R one plus R two. तो आर वन निकालेंगे, are to निकालेंगे, अंडर रूट यूज़ होगा, तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो उसकी जगह देखो हम एक तरीका यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो ये पॉइंट है जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, जीरो कॉमा जीरो बोलेंगे ऐसा। अब मैं तुम्हें जीरो कॉमा जीरो पे एक पॉइंट सर्कल लिखवाना चाहता हूँ। पॉइंट सर्कल कहाँ पे लिखना चाहते हैं हम लोग, एट ओरिजिन, जीरो कॉमा जीरो पे हम पॉइंट सर्कल की इक्वेशन लिखना चाहते हैं। तो पॉइंट सर्कल की जो इक्वेशन है वो कैसी होती है, x square plus y square is equal to x square plus y square is equal to zero, क्योंकि रेडियस इसकी क्या है, जीरो। अब देखो ये एक मान लेते हैं हम एक सर्कल है, ठीक है। अब ये वाला circle and S one circle, तो इसका नाम दे देते हैं हम एस। तो हम बोल देंगे ये जो हम लोगों को सर्कल निकालना है ना, वो पॉइंट सर्कल जो यहाँ पर हम लोगों का बनाया हुआ है, पॉइंट सर्कल और ग्रे कलर के सर्कल के इंटरसेक्टिंग से जाने वाला नया सर्कल है। तो हम क्या लिख सकते हैं, S one plus lambda S बराबर जीरो, और हम इसको ये भी लिख सकते हैं S plus lambda S one बराबर जीरो। तो वापस से बात को समझो, हमें ये ब्लू कलर का सर्कल निकालना है। ये ब्लू कलर का सर्कल इस सर्कल को टच तो कर ही रहा है, तो जहाँ टच कर रहा है अगर मैं वहाँ पॉइंट सर्कल मान लेता हूँ, तो पॉइंट सर्कल और ये ग्रे कलर का एस वन सर्कल के इंटरसेक्टिंग से जाने वाला सर्कल हम ऐसा लिख सकते हैं, बिल्कुल। अब इसको इक्वेशन में हम लोग जमा देते हैं, तो इसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, x square plus y square minus eight x plus six y, इतना सही है, plus lambda S one. S one क्या है, मतलब एस क्या है, पॉइंट सर्कल, वो है x square plus y square. Okay, अब हम लोग लैम्डा निकालना चाहते हैं और ये तो बराबर में जीरो है ही सही। अब ये वाला जो सर्कल है ये कौन सा है, ब्लू वाला सर्कल है, तो ब्लू वाले सर्कल पे पॉइंट पी लाई करेगा, तो यहाँ पे हम एक पॉइंट लाइज करवा सकते हैं, लाइज P lies on this circle, ऐसा क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है कि भाई पी पॉइंट इस सर्कल के अंदर लाई करता है। तो अगर हम इसको सेटिस्फाई करवाएंगे तो क्या मिलेगा हमें, one plus four minus eight x, तो वो क्या हो जाएगा, वो प्लस एट हो जाएगा, प्लस सिक्स वाई तो वो हो जाएगा ट्वेल्व, क्लियर, प्लस लैम्डा वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, मतलब वो कितना हो जाएगा one plus four one plus four बराबर जीरो। अब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सॉल्व कर लेते हैं, तो ये तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस फाइव, तो twenty five is equal to minus five lambda. तो लैम्डा की जो वैल्यू है वो कितनी मिली, इसको यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो माइनस फाइव हो जाएगा ना लैम्डा, तो lambda is equal to minus five मिल गया। अब ये लैम्डा हम लोगों को कहाँ रख देना चाहिए, इधर इक्वेशन में रख देना चाहिए। तो जो हमारा आंसर वाली इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, अगर हम यहाँ माइनस फाइव रखते हैं, क्या रखते हैं, यहाँ पे माइनस फाइव रखते हैं, तो हमें मिलेगा minus four x square minus four y square, और यहाँ पे तो लैम्डा मल्टीप्लाई हो ही नहीं रहा, तो ये क्या हो जाएगा minus eight x plus six y is equal to zero. अब हम लोगों को माइनस फोर से डिवाइड कर देना चाहिए पूरी इक्वेशन को, तो आंसर हमारा कुछ इस तरीके से आएगा, x square plus y square minus four से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा two x minus six upon four, मतलब ये क्या हो जाएगा थ्री बाई टू बराबर जीरो। तो ये हमारा आंसर है। वो सर्कल जो एक दिए हुए सर्कल को टच कर रहा है ओरिजिन पे, साथ में माइनस वन कॉमा टू से भी वो पास हो रहा है। माइनस वन कॉमा टू जो है वो हमने यूज़ किया लैम्डा की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Find the circle passes through P minus one comma two and touches the circle S one, x square plus y square minus eight x plus six y is equal to zero at zero comma zero. वापस से find the circle passing through P minus one comma two and touches the circle at zero comma zero. तो सबसे पहले ना हमारा एक काम है कि इस क्वेश्चन को हम कैसे भी करके समझें। अगर एक बार हमने क्वेश्चन समझ लिया तो फिर उसको सॉल्व करने में कोई परेशानी नहीं होगी। तो ये सिंपल सा दिया हुआ है यहाँ पे, एक हमें एक ऐसा सर्कल निकालना है जो, ये वही क्वेश्चन तो नहीं है दोबारा, find the circle passes through this and touches the line. Okay okay, तो ये तो शायद रिपीट हो गया है, है ना, ये सेम क्वेश्चन है। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं, गलती से मेरे से रिपीट हो गया होगा ये क्वेश्चन। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन तो नहीं, नेक्स्ट टॉपिक है अब हम लोगों का। अब ये टॉपिक हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर लेंगे कि भाई दो सर्कल हैं, दो सर्कल की क्या-क्या पोजीशन हो सकती है और उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या-क्या, कितनी टेंजेंट हो सकती है। ओके।